हेलो फ्रेंट्स आज में आप लोगों के लिए लेकी आई हूँ इंस्टन्ट नास्ते की रेसेपी इसी आप इवनिंग स्नैक्स में भी बना सकते हैं या फिर मॉनिंग के ब्रेक फास्ट में दोनों टाइम में ये खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है तो फिर दे देंगे आधा चमांच बारी कटा हुआ अध्रक अध्रक का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा है और इसके साथ जाता भी है तो ईसलिए अध्रक आप जरूर सरव डालें तो अध्रक और जीरा अच्छी तरह से क्रैकल हो गेया है तो अब इसमें क्या करें कै? आधा कटा मैं नमग के भाउड़ी दाल किया है तो अब इसमें दो उबला हुआ अलू डाल देंगे तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टीस्ट के अकारण lux साथ में आधा चम्माच हल्दी पाउडर डालेंगे एक चुथाई चम्माच लाल मेर्शी पाउडर डालेंगे साथ में आधा चम्माच धनिया पाउडर और एक चुथाई चम्माच डाल देंगे चाट मसाला पाउडर चाट मसाला पॉर्डर से एकदम खटा-खटा टीस्ट आते अच्छा लगता है अब इन सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे चाट मसाला की जगह आप दो बून नीमू का जूस भी डाल सकते हो उसे भी अच्छा टीस्ट आता है अब डाल के अच्छे से सभी चीजों को मिक्स करना है भूनना भी है अब एकदम सिंपल और चटपटा मसाला बन के रडी हो गया है तो लास्ट में थोड़ा सा डाल देते हैं धनिया पत्ती धनिया पत्ती के बगएर तो मसाला में अधुरा है टेस्ट बस डाल के मिक्स करेंगे और मसाला को एक प्लेट में निकाल के गैस का फ्लेम आफ कर देंगे अब क्या करेंगे फिर से एक कढ़ाई लेंगे कढ़ाई में एक चमच तेल डालेंगे और तेल को गरम होने के लिए थोड़ा देर के लिए छोड़ देना है तो ये तेल गरम हो गया है तो अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्माच कच्छा जीरा साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा बारी कटा हुआ अद्रक अद्रक को आप गीस के भी डाल सकते हैं अब इन सबी चीजों को भूनना है तो ये भून गया है तो अब इसमें क्या करेंगे एक कप पानी डाल देंगे नॉर्मल आप मैजर कोई कटोरी से भी कर सकते हो अब पानी में उबाल आने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है तो पानी में उबाल आ गया है तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिक, और साथ में अधा कप सुजी, अधा कप सुजी में एक कप पानी डालना है, तो आप मैजर कटोरी से भी कर सकते हो, एक कटोरी पानी आधा कटोरी सुजी, बस अब पानी के साथ सुजी को मिक्स करेंगे, थोड़ा दर होते ही क्या होगा, सूजी पानी पूरा सोब कर लेगा और जो दानेदार लगता है सूजी वो दानेदार नहीं लगेगा पूरी अच्छी तरह से पक जाएगा मुस्किल से मुस्किल पांच मिनट लगता है इसे पकाने में सूजी को पकाते विए पांच मिनट हो गया है पूरे अच्छे से डो के फॉर्म में आ गया है, देख सकते हैं, एक दम लोई बन गया है, और बिल्कुल भी दानेदार नहीं लग रहा है, तो अब इसमें डाल देते हैं, थोड़ा सा बारी कटा हुआ धनियापती, आप चाहें तो इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, अब सूजी को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है, पूरी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है, ठंडा होने के बाद क्या हो है, थोड़ा सा ड्राय हो जाता है, गुटलियां बनने लगती है, तो अब इसमें डालना है, दो चमच मैदा डालेंगे, मैदा से बाइंडिंग आ गया, एकदम जिकना भी हो गया है, तो अब इसे क्या करेंगे, दू लोई बनाएंगे इसे, बड़े साइज का ही लोई बनाना है, तो अब इस लोई को बेल लेंगे, नॉर्मल बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, मीडियम मोटा ही रखना है, तो हमने गोल बोटी को बेल लिए, अब इसे कट करेंगे, तो कट करने के लिए क्या करेंगे, पीजा कटर में थोड़ा सा मैदा लगा लेंगे, मैदा लगाने के बाद इस तरह से पहले साइड में कट करेंगे, स्क्वेर पीस हमें चाहिए, या फिर थोड़ा सा रेक्टेंगल भी हो जा लेंगे बस इसी तरह से बनाने आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं है और मोटा भी बहुत नहीं मीडियम हमने रखा है तो एक बार में हमने इतने पट्टी बनाके रैडी कर लिया है तो आप जो आलू को स्टुफिंग बनाके रैडी कर रखा था उस स्टुफ बिना ब्रेड का ये स्टुफिंग बनके रैडी हो गया है तो अब इसे सेखना है तो सेखने से पहले एक और काम करेंगे डिजाइन बनाएंगे ग्रीलर में जैसे सेखते हैं कैसे रखता है डिजाइन वैसा ही तो चाकू लेंगे कोई सब ही और इस तरह से गुमा गुमा के means design बना देना एकदम easy है लेकिन थोड़ा सा महनत करेंगे न तो देखने में काफी सुन्दर लगते हैं इसलिए इस तरह से design बना रहे हैं अब दूसरे side भी same इसी तरह से बना लेना है तो देखके तो समझ में आही गया होगा किस तरह से design बनाना है है न बच्चो का खेल आप बच्चो को भी देदेंगे न तो बच्चे भी असानी से बना लेंगे तो सारे को हमने बना के ready कर लिया है तो चलते हैं फिर अब इसे सेखेंगे सेखने के लिए आप तवे की उपर भी सेख सकते है या फिर shallow fry कर सकते हैं तो आज में क्या करूंगी पैन में थोड़ा सा ते तो देखे हलका-छलका इसके उपर color आ गिया है तो देखे दोनों side अची तरह से color आ गया है अलका-छलका golden color का हूग गया है तो आप क्या करेंगे इससे निकाल लेंगे और निकाल के बाकी कभी सेम इसी तरह से fry कर लेंगे तो बीना bread का sandwich बनके ready हो गया है सूजी का